हेलो एवरीवन मैं हूँ दीशा एंड वेलकम टू माई चैनल जॉइन विद दीशा आज मैं आपके साथ फोर यूनिक और वेरी ट्रेंडी बोटल आर्ट शेयर करने वाली हूँ जिससे बना के आपने घर को डेकोरेट कर सकते हैं तो इससे पहले चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दिना ताकि मेरे न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहें तो फर्स्ट बोटल आर्ट के लिए मैंने यापे ओल्रेडी ग्लास की बोटल के उपर वाइट जेस्सो एपलाई कर दिया है आप बेस कोट के लिए अक्रेलिक कलर भी फेस के उपर ट्रेस कर सकते हैं तो बोटल के राउन में अच्छी तरह से उसको अपने पेंटिंग को सिक्यार कर लीजी अब हमें किसी भी पैंसिल या पैन की मदद से इसके उपर हमें ट्रेस कर देना है आप यहाँ पे अपनी किसी भी प्रेंट आउट को इस तरह से ट्रे कर लेना है है कि तो पूरी आउटτι लैनिंग कर लिए अब मैं याँ पर एक्रेख कलर से पेंट करूगी यहां पर मैंने sýky nac we call骯 आप 와 के चोलर यहां पर से जोड़ा सा रिकलर का शानव आप भी इस तरह से अपने घर पे ही स्कीन कलर बना सकते हैं। Google से सर्च करके अपने मन पसंद पेंटिंग को यहाँ पे ड्रॉ करके इस तरह से अपनी किसी भी सर्फेस के उपर पेंटिंग करके इसे कंप्लेट कर सकते हैं बस हमें थोड़ा सा कलर कॉंबिनेशन डाल के उसे कंप्लेट करना है राजस्थानी कल्चर बहुत ही कलर फुल होत है तो आप भी अपने घर को एक ट्राडिशनल लूप देना चाहते हैं तो इस तरह से राजस्थानी पेंटिंग को यहाँ पे ड्रॉ करके अपने घर को ट्राडिशनल लूप दे सकते हैं तो बातों बातों में मैंने लेडी की पेंटिंग को भी कंप्लेट कर लिया है और उ इस तरह की पेंटिंग कर सकते हैं अब हमारी लेडी की पेंटिंग बिल्कुल कंप्लीट हो चुकी है अब बाकी की जो बोटल है उसको हम पेंटिंग करेंगे यलो कलर से मैं यहां पे उसके जो एजी से उसे ब्रस की मदद से करूँगी और बाकी का जो पाट है उसे में स्पोंज की मदद से इस तरह से टैप करते हुए करूँगी इसी के साथ हमारी फर्स्ट बोटल आट कंप्लिट होती है इस तरह से आप अपनी किसी भी पेंटिंग को ट्रेस करके बोटल आट को complete कर सकते हैं तो कैसा लगा मेरा ये idea मुझे comment करके जरूर बताना बढ़ते हैं next bottle art की तरफ next bottle art के लिए मैंने उसको already complete कर लिया है नीचे base coat में मैंने जेस अपलाई किया था और उपर मैंने यहां पे इस तरह का choke paint यूज़ किया हुआ है आप normal acrylic color भी उसकर सकते हैं अब ये जो मैंने राउन किया है उसके उपर में यहां पे बेबी बुद्धा का पेंटिंग करने वाली हूँ। मैंने यहां पे बेबी बुद्धा को बहुती सिंपल रखा हुआ है ताकि आप चाहे तो उसे इजिली अपनी बोटल के उपर एपलाई कर सकते हैं। हमें उपर ट्रेस करूँ। तो आखिर मुझे एक सर्फेस मिल गया कि मैं अपनी बोटल आट को बेबी बुद्धा से कम्पलिट करूँ। क्योंकि इसे बनाना बहुती सिंपल है। आप किसी भी बेबी बुद्धा की पेंटिंग को अलग-अलग तरीके से यहां पे अपने बेबी बुद्धा की पेंटिंग को इस तरह से किया है। उसके उपर इस तरह से राउंड-राउंड भी बना लिया है। अब जो बाकी का सर्फेस से उसे हम कम्पलिट करेंगे। सेम कौंटिटी में वाइट ग्लू मिक्स कर दीजिये और उसको अच्छी तरह से मिक्स करके उसके बाद आप जो भी एक्रिलिक कलर इसमें अड़ करें। यानि कि आप जो भी 3D आउट लाइनर बनाना चाहते हैं। उसके अंदर उस कलर को मिक्स कर दीजिये और अच्छी त कर सकते हैं अब उसे थोड़ा सा डेकोरेट करने के लिए यहां पर मैं स्टोन का इस्तिमाल कर रही हूं आप चाहे तो उसको एज़ेटी सी रख सकते हैं अगर आपके पास इस तरह की जूट लेसिस नहीं है तो आपके पास इस तरह की जूट लेसिस नहीं है तो आप नॉर्मल जूट रोगी उस्तिमाल कर सकते हैं मैं यहां पर पूरी बोटल को इस तरह की जूट लेसिस से कवर नहीं करूँगी बीच में थोड़ी सी जगह खाली रखूँगी और उपर और नीचे का पाट में कवर कर दूँगी तो यह देख सकते हैं मैंने उपर और नीचे का पाट बिल्कुल कम्पलीट कर लिया है कवर कर लिया है अब यहां पर इसके उपर में पेंटिंग करूँगी पेंटिंग के लिए मैं यहां पर वरली आट कर रही हूँ वरली आट बहुत ही सिंपल है आप देखते ही समझ चाहेंगी इसे बनाना कितना इजी है नीचे के पाट में मैंने वरली आट की है और उपर में कुछ इस तरह की डिजाइनिंग करूँगी और उसके बाद यहां पे उसके उपर मैं एक्रिलिक कलर से उसे कम्पलेट करूँगी अब हमारी बोटल ऐसे तो कम्पलीट है लेकिन इसका जो बीज का पाट है वो मेरी बोटल का थोड़ा सा अन इवन था तो मैं इसे कवर करने के लिए ग्लास कलर का यूज़ कर रही हूँ पूरे में ग्लास कलर अप्लाइ कर दूँगी और उसके उपर मैं 3D आउटलाइनर कोन से थोड़ी सी डिजाइनिंग करूँगी तो हमारी थर्ड बोटल आट बिल्कुल रेडी है आप देख सकते हैं बीज का पार्ट मैंने क्यों खाली रखा था क्योंकि मैं इसके अंदर फैरी लाट यूज़ करना चाहती थी तो चलिए शुरू करते हैं अपनी 4th DIY बोटलाट को उसके लिए यहां पे मैंने बोटल के उपर अल्रेडी जैस्टो अपलाई कर दिया था और उसके उपर मैं यहां पे ब्लू कलर से उससे पूरा पेंटिंग कर दूँगी अब यह कंप्लेटली ड्राइ हो चुका है इसके उपर मैं आपे डॉटेड पेंटिंग करने वाले हूँ उसके लिए मैं यहां पे इस तरह की पैन या तो आप एरबट का भी यूज़ कर सकते हैं और आपके पास डॉटेड टूल्स है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं काम यह उड़ जब शोज़ आपके लिए मैं अबबबबबबबबबबबबबबबबब अच्टो है और गला टाल तो कुछ इस तरह से मैंने पूरी बोटल के उपर मंडला डोट पेंटिंग को कमप्लेट कर लिया है आप इसे इजिली बना सकते हैं तो यस हमारी फॉर्ट बोटल आट भी बिल्कुल रेडी हो चुकी है तो प्लीज इसके लिए एक लाइक जरूर कर देना I hope कि आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा पसंद आया है तो प्लीज लाइक करना ना भुले और चैनल पे नए है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस का देजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए चेक केर और बाइबाइ थैंक्स वर वचिंग वीडियो